हाई वरीवन मैं मनजर आप देख रहे हैं काउंटेंसी जोन यूट्यूब चैनल आज की इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हो की हाउ टू चेंज क्रेंट फैनेंसल यर और हाउ टू मूझ तू नेक्स्ट फैनेंसल यर जब 31 मार्च को हम फाइनल इंटी पोस्ट कर लेते हैं तो अगली इंटी करने के लिए को चेंज करना पड़ता है, तो इसके लिए में बॉचर कराना है काउंटिंग वर मैं क्या करना एडिकियों सब्स्क्राइब कर कोइन तू इस यहां टाइप करके इंटर प्रेस करते हैं तो आपके सामने एक एरर मेसेज आता है जिसमें लिखा हुआ कि डेट के नर्ड भी एब अब धा क्रेंट परियल फ्रेंड जो हम डेट टाइप कर रहे हैं जो इस करेंड प्रेंड से वह एब वह बैसले हमारे एंटी अक्सेप्ट नहीं होगी तो फ्रेंड इस चीसका आपको ध्यान देना है जब अगली कोई इंटी आप पोश्ट करना चाहेंगी तो सबसे पहले उसे चेंज करना पड़ेगा तो फ्रेंड आप करने के लिए क्या करेंगे इस का बटन को प्रेस करके गेट पर आजाते हैं यहां पर क्रेंड कर सकते हैं कीबोर्ड से आल्ट पर एफ्टू पर योग करके को डिलेते हैं तो सबसे पहले हम न्यूफ अफ्स purse करना है जय então करतेज आब अब पड्रेंच करने के बाद इंड्रपरेस करते तो आप में इसक्रीन करने के दोखा सकते हैं इससार क्रेंडर करने के लियर कि पर टीप करने के financial है क्या नहीं है अगर है तो टीक फ्रेंट आप account को चेक करने के लिए क्या करते हैं balance sheet पर आते इंटर्फ करते हैं इतने में क्या करना आलटर प्लस एफ रफ्रेस करके इसको detail कर लेना है इसके बाद हम data वाले लिष्ट पर आते इंटरफरेस करते हैं तो तो आपके सामने वो एकाउंट ओपन हो जाता है तो आप देख सकते हैं कि इस एकाउंट में जो ओपनिंग बैलेंस हो कर रहा है दो लाग दीज़ार पाउन सो छाचाट रूपया पैसट पैसा फ्रेंड और जो नेक्स्ट में कोई भी इसकी इंती पोस्ट नहीं नहीं दिखा इगरीज का मतलब यह हो गया कि जो हमारा क्लोजी इंबैलेंस का कोई शो कर रहा है इस तरीके सारे अकाउंट को आप चेक करेंगे तो वैसे ही आपको डिट्रियल मिलेगी तो आप सारे अकाउंट को चेक कर लेंगे देन क्या करेंगे इसका बढ़न प्रेस करके आप फिर स करेंगे तो जुड़ियों सारा रहे हां पर इसका मत्रब यह होता है कि जो हमारा क्लोजिंग बैलन्स ना बैंक का वह Sicht अने लगाए इस त्तरीके से फरन जात में भी हमारे प्रिवियस फैनेंसल अकर के क्लोजिंग बैलेंस हुँंगे तो इस फाइनेंशल मेंसे क्या तो फ्रेंड अब हमें क्या करना है माल लीजिए हमें क्या करते हैं क्या करते हैं क्या करते हैं तो आपके सामने चेंज का बॉक्स ओपन हो जाता है अब फ्रायं में क्या करेंगी जो प्रीएस पारेंश की देट ती वह टाइप करेंगे या अप्रस संद अजल वसजार में ऐसे क्रेंट कर लक में प्रिएट róż करते हैं कि आप क्या impact पड़ लाए data वाले इंटरप्रेस करतें तो आपके सामने data वाले इस्ट उपन हो जाती है इन क्या करेंगे इसमें तो कोई एक अग काउंट चूज कर लेंगे इन क्या कर इंटरप्रेस करेंगे इस current financial जो work किया था वो सारे के सारे जो transaction होते हैं आपके सामने दिखाई देने लगते हैं तो friend इस तरीके से आप टैली में current financial year से next financial year में move कर सकते हैं या जा सकते हैं अगर friend ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे like कर दें और दूसरों के साथ भी से share करें थैंक यू फार वाचिंग आवर वीडियो